आइसलाम अलेकूम वालकाम बैक टू मैं जैनल क्या हाल है आप लोग सब ठीक होंगे खेर खेरियत से होंगे तो आज पिर एक नए विलॉग के साथ हाजिर हुई हूँ तो बस यह रात का टाइम और रात से ही जैना मैंने विलॉग स्टार्ट कर दिया था क्योंकि मैंने सुझ और बचों का और हजबेंट का दिल कर रहा थे कि जो ए ना आज मेगी बनाओ और जो है स्पाइसी अली मेगी बनाओ तो मैंने सुझए चलो आज जो है मेगी भी बना ले थी हूं साथ साथ आपको बदाती भी जाऊंगी कि हम लोग ने जो है नाइट में हमने क्या किया और क्य खाया, कौन सी मुवी देखी, वो भी मैं आप लोगों को बता दूँगी, तो यहाँ पे यह बहुत ही ज़ादा स्पाइसी मेगी थी, हजबंड को यह वाली खानी थी, और उनका कि जो भूँ ज़ादा स्पाइसी हो न तो वाला फिलेवर मुझे खिलाओ, तो मैंने ब्लाजिन चोड़के, मैंने यह वाली मेगी जो है, हजबंड के लिए बना ली थी, साथ में, बच्चों की भी मेगी जो है बन रही थी, और बच्चों के काम आप देखें, इस वक्ट बारा बज रहे हैं, और यह किस तान से खेल में लोगों ने, क्योंके विकेशन चल रही है, तो इसलिए मैं फिर कोई लोगों जादा नहीं फोर्स करनी हूँ इस चीज के लिए तो मैंने का चलो विकेशन है जब तक खेलने, तो यहां मैंने हजबन को दे दी थी मेगी और साथ में बच्चे भी खा रहे थे और एक छोटी सी जो हमने मुवी हम सर्च करे थे कौनशी मुवी अगर अलगा है तो इस तरह से हमाई रात गुजर गई थी और नेक्स जे जो एना फिर फरमाईशती है हजबन की नेक्स वही पिलाओ क्योंकि जाहर सी बात है राइज ऐसी चीज़ और पिलाओ खाए पिलाओ या फिर बिर्यानी तो वह मस्ट्री होती है ना तो यहां पर जो है ना मैं आपको आज परफेक्ट तरीके से पिलाओ की रेसिपी बताऊंगे बिलकुल परफेक्ट जो है ना बिलकुल जो इलाइची थी और छोटी लाइची यहां पर मैंने आफकेजी चिकन लिए थी और इसमें मैंड़ के डंगी तो यहां पर यखनी के से तक्रीबभन तीन से चार ग्यृव किलास है पाई डाल दिया थी मसाला is, घरम के लिदिया यहां कमी अपने दिया थी तो तो भी मैं डाल दूंगी जो है जिंजर मैं डाल दी थी और यह देखें डालना बुल रही थी तो मैंने इस पॉइंट वे टू टेबल स्कून में आपे धनिया साबद वो डाल दिया भी यहां यहां पर बता रही है आपको यह है स्पेशल दम का मसाला तो यह आपने बिल्कु यह पूल में लिए हैं दो और वञले दाल चेनी के टूड़े लिए हैं चार से पांच मेंने लोंगे लिए हैं और उसके बाद बड़ी एलाइची हमने यह आप ले लिए है तो यह सारी चीज़्े ना मैं आप लोको दिखा रही हूं तो इसको हमने तीन हमने चोटी लिए बेसे एक नोट में वाय नियों मेगे इसार दे में घूतowा में इसार दीलि कोशिक चाहिसारो सबस्क्राइब कर दोग्याओं वाइसे बैस अब शाहर से प्रक्राइब करों ज्यूटिक जुद्सक्राइब कोशिण होना कोशिश हैं मेरी यखनी चींड में सब्सट अक्रार है अगर झाला, चुक्राइत कर लिए फेज़िए, जिया मड़न भीन चाहरे निस ना उसा जाए नपार क्या वड़ाई पुल म। उसका दो असुट वह बड़ा से श्डार हो निद बना खो टृत नあぁ Silicon स्लीक अपने में इसमेड़ेंगे हलका साय में भम मिक्स करेंगे ठीन टीमार्टर। इसमेंगे में 3 टीमार्टर शद्था ृधम , 2 तальная लगात तो 3 मिर्चे या हलकी कुख ते में 12 टीमार्टर आप निरेंगे हम फिर लाग के बढ़ती प। मेने 4-5 अलो बखारे लिये हैं मैने 3-4 लोंगी मिर्चे लिये हैं और टू टेबल स्पून के करीब या वन टेबल स्पून करीब मेने जिंजर गार्दी कपस्लिया है अदा कप दही लिया है और साथ में 1.5 टीस्पून मैंने कुटी हुए लार्मिट डाली है और 1.5 टीस्पून मैंने यहां पे आजीनो मोटो डाला है और थोड़ा सा नमक मैंने डाला है क्योंकि नमक यखनी में भी ना तो आपने उसे साब से नमक क्वाइंटी रखनी है चाह पर भी मुझे अक लगेगा तो पिर मैं दुबारा डाल दूँगे अच्छा यह जो मैंने मसाला पीसा था अना वह मैं इसमें आप डाल दूँगी वह पंचों में नए प्रकाइब प्रकाइब दैज्ट के लिए खाया , अदा लिमुम् और लिमु आप इसमें स्कूस्थ करें और इसके बाद इसको हम अच्छे से भूल लेंगे टिमाटर हमारे गल गए हैं और इसकी खुब अच्छे से भुनाई हो गई है तो इस पॉइंट पर हम डालेंगे इसमें जो यखनी हमने निकाल के रखी थी वह हम डाल देंगे और जो राइस थे तीन गिलास सेला राइस लिये थे उसे मैंने पहले ही भीगो के रख दिया था और यह मैं इसमें डाल दूंगी और इसकी पानी की कौइंटिटी जो है ना आप देख सकते हो अपने साब से कर आपको गिलास का मेजर्मेंट पता है लेकिन मुझे अंदाजा नहीं है मैं इस तरीके से चेक चेक करती हूँ और हर वार में ये बहुती हु तो मेरे जो विवर्सार उनको पता हो गया होगगा अच्छे सब्सके उसके बाद मैं नमड मुझे कम लगा तो वे ने डाल दिया कि साथमें घरा दनियाया, अरि नोमों यह ढालें नहीं किया और इसका पोदी नहीं पोदी नहीं भी आप इसमें ज़रूरेट करिएगा तो बाद इसको जो है हम इतना वायल करेंगे कि इसमें इस तरह से हॉल्स बनने लग जाए तो भी दम की जो है यह निशानी के स्टाइम पर आप इसको दम दे सकतें तो यह पांच मिनट हो गए तो दम को तो आप में इसमें डालूंगी यहाँ पे फूट कलर ऑप्शनल है आप चाहो तो डाल दो अगर भार जैसा लुक देना है आपको और उसके बाद हमने तलीवी प्याज इसमें एट कर देंगे यह देखें यहाँ पे और इसको जो है सजाने के लिए लीमू हमने इसमें डाल दि दिया था और वो पॉइंट जो है ना में आप लोगो को दिखाना बस क्लिप जो है ना मुस्से रिकॉर्ड नहीं हुआ यकीन करें जिसे हम बाहर की बिरियानी खाते ना देखके जो प्लाओ बिरियानी नली बिल्कुल वैसे इसका फ्लेवर आया था उसके बाद जो है यह आज अलु के कबाब जोहें इंट तो यहां पर जोहें में आलु सारे चील लिये थे और उसको मैं वाल कर लूगी अच्छा मैं आलु को वाल करने का एक तरीका होता है इस तरह से आप इसको क्यूप करके वाल करेंगे तो इसमे कभी भी लेस नहीं आएगा बिल्कुल ड्रा आलो अखे लेऊ होंगा दा penguin को लेले मसाल यह देड़ी के अलाण ए नमग और नमक में उसके शरी है बच्छARS में लाइ भाग फाउ टीजपोन गरो मसाल तो इद्फोन एड़ेट किया एड़ Richtung शरी है तो आप टीस्पून एक जोड़ीजार को टीक हरी मिर्चे और अपर अपर डालें कि अच्छी यहां पर चाट मसाला भी एक यहां एक चाट मसाला भी आपने बादिया है थोड़ से स्पाइस मुझे कम लग रहे थे तो मैंने बढ़ा दी आपके हाथ में आपने अगर कम डालने रखने हैं ज्यादा तो इस तरह से आपने इसका बेटर बना ले नहीं कितना जबर्दस बना है और इसके मैंने कबाब गरा बना लिये थे अंडे में डिप की आप चाह सारे कबाब में फ्राइर कर लूँगी और साथ में हस्बंड पैटिस लेकर आगए थे मैंने चाइव अगर भी बना ली थी तो शाम का टाइम हमारा इसी तरह से गुजरा था और यह हमने टी टाइम में कर लिया था तो नाइट तो नाइट तो नाइट रोटिन मेंने एवन आई होप लोगों को अच्छा लगा और आज की मज़ेदार सी रेसिपी आप लोग ने स्किप नहीं करनी बिल्कुल और इसको जरू ट्राय करना है तो बस फिर मिलते हैं इंशालला नेक्स लोग में दूआ में जरूर याद रखिएगा मेरी और आईशा की तरफ से अल्लाह हाफिज टे क्यार बाई बाई